अगर आपके पास इस टाइप से बहुत सारे टेबल हैं और इन सभी टेबल को एक नए सीट में एक के नीचे एक मर्ज करके रखना है, इस टाइप से एक के नीचे एक टेबल अरेंज करने को कहते हैं append. जो ये append करने का काम है, ये काम आप बहुत ही कम टाइम में कर सकते हो। भले ही आपके पास 100 टेबल हो, 200 टेबल हो, ये काम मात्र आप एक मिनट में कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बता देता हूँ। जो ये append करने का काम है, ये आप डेटा टैब के अंदर गेट डेटा में यहाँ पे आपको मिलेगा कंबाइन क्यूरी और यहाँ पे मिलेगा append. इसके सहायता से आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो। जो मैंने पिछले वीडियो में बता रखा था ना मर्ज, एकदम सेम टू सेम प्रोसेस है append. लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है। अगर आपके पास 10-20 टेबल है, 100 टेबल है ना, तो यहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। इसीलिए दोस्तों मैंने ये वीडियो बनाया। एक मैं ऐसा आपको एम कोड बताने वाला हूँ, भले ही आपके पास कम टेबल हो या कितना भी ज़्यादा टेबल हो, ये काम आप बहुत ही आसानी से कर सकते हो, वो भी कुछ मिनट में। अब से दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, देखो सबसे पहला स्टेप है, मैंने टाइम बचाने के लिए क्या किया, अपने सभी डेटा को टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लिया है, ठीक है। देखो जनवरी वाले डेटा को मैंने क्या कर लिया, टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लिया। फरवरी, मार्च, अप्रैल, ऐसे मेरे पास दिसंबर तक 12 टेबल है। 12 टेबल को मैंने कंट्रोल टी करके टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लिया। पहला स्टेप हमारा कंप्लीट। दूसरा स्टेप में क्या करना है, जाना है गेट डेटा में, उसके बाद जाना है फ्रॉम अदर सोर्स में, यहाँ पे जाना है आपको ब्लैंक क्यूरी में। यहाँ पे आपको एक छोटा सा आपको फंक्शन लिखना है, क्या, यहाँ पे आप लिखना है equal Excel dot current workbook. यहाँ पे देखो आपको नीचे दिखा देगा सजेशन, टैब बटन प्रेस कर दो। बाय डिफॉल्ट अगर आप में सजेशन नहीं दिखा रहा है तो स्पेलिंग आप चेक कर लो, जो चीज़ कैपिटल में कैपिटल में ही टाइप करना है। उसके बाद ब्रैकेट ओपन क्लोज करके आपको करना है एंटर। एंटर करने के बाद आपके पूरे Excel सीट में जितने भी टेबल हैं सभी टेबल का यहाँ पे आपको लिस्ट दिखा देगा। आपके पास देखो यहाँ पे 12 टेबल है और सभी टेबल का नाम यहाँ पे दिखा रहा है जो आपने नाम दे रखा था, ठीक है। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे देखो आपको कंटेंट के बगल में यहाँ पे आपको मिलेगा एक एक्सपेंड का बटन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दिखा रहा है कि आपके टेबल में आइटम है और क्वांटिटी है, ठीक है, सही है। और यहाँ पे इस पे आप अनचेक कर लो, ये कॉलम नेम के लिए है, ठीक है, इसका कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैंने कर दिया ओके। अब यहाँ पे देखो सभी टेबल का कंटेंट एक सीट में हमारा यहाँ पे आ गया। अब ये जो नाम वाला टेबल है ना, इस पे हम कोई मतलब है नहीं, तो इस पे राइट क्लिक करके सेलेक्ट करके मैं रिमूव कर दूंगा। अभी तक केवल ये दिखा रहा है कि आपका काम कंप्लीट हो गया है, लेकिन यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। क्या, मैं इसको क्लोज एंड लोड करके दिखाता हूँ। यहाँ पे मैं कर लूँगा क्लोज एंड लोड। आप यहाँ पे देखो 12 टेबल का डेटा एक जगह लोड करके दिखा दिया एक सीट में। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या है, कल को एक नया टेबल ऐड करते हो या मान लो आप जनवरी वाले डेटा में कुछ भी चेंज कर देते हो, यहाँ पे मैं 100 ले लेता हूँ, उसके बाद मैंने कर दिया एंटर। अब भाई अपना जो मेन डेटा है जो लोड होके आया है यहाँ पर तो चेंज हुआ नहीं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, यहाँ पे देखो आप, यहाँ पे आपको करना पड़ेगा रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश करोगे ना, यहाँ पे देखो दिखा रहा है आपके पास 61 रो है। जैसे ही रिफ्रेश करोगे, मैं चाहता हूँ कि जो मैंने डेटा चेंज किया वो चेंज होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ध्यान से देखना, यहाँ पे जैसे ही रिफ्रेश करूँगा, यहाँ पे देखो आपका डेटा बढ़ गया, ठीक है, डबल हो गया। जैसे ही रिफ्रेश करूँगा ना, यहाँ पे डेटा आपका बढ़ता चला जा रहा है, ठीक है, यहाँ पे आपका रो बढ़ता चला जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? यहाँ पे आपको क्या करो, डबल क्लिक करो, डबल क्लिक करो, दोबारा आपका Power Query एडिटर ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखो आपको जाना है सोर्स में, ठीक है, इस पे क्लिक करना आप। अब यहाँ पे देखो आपने फॉर्मूला क्या लिखा, Excel डॉट करंट वर्कबुक। हमारे वर्कबुक में जितने भी टेबल हैं उन सभी को मुझे लाना था ना। अब मेरे वर्कबुक में क्यूरी नाम का भी एक टेबल बन गया, ठीक है, क्यूरी नाम से भी एक टेबल बन गया ना। इसको भी ये बार बार क्या कर रहा है, append करता चला जा रहा है। जबकि मुझे जो क्यूरी वन है ये तो हमारा सभी का कंसोलिडेट वाला डेटा है ना, इसको मुझे कंबाइन नहीं करना है। तो आपको यहाँ पे फिल्टर वाले बटन पे क्लिक करना है, क्यूरी वन पे आपको यहाँ पे फिल्टर हटा देना है, ठीक है। सभी को आप क्या करो, कंबाइन करो, लेकिन क्यूरी वन जो मेन डेटा है उसको आपको कंबाइन नहीं करना है। बस हो गया काम। अब यहाँ पे क्या करना, आप दोबारा कर लेना क्लोज एंड लोड, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप कुछ भी अपडेट करोगे ना, जैसे कि मान लो जनवरी वाले में मैं अगर यहाँ पे ले लेता हूँ 500 ले लेता हूँ। अब मैं क्यूरी वन वाले में जाता हूँ। अब यहाँ पे ध्यान से देखना, जैसे ही यहाँ पे आप रिफ्रेश करोगे ना, यहाँ पे 60 का 60 रो रहेगा, जो आपने नंबर चेंज किया केवल वो आपका चेंज होगा। यहाँ पे देखो 60 रो हमारा वही है और यहाँ पे देखो नंबर आपका 500 हो गया, ठीक है। अब आपने जो डेटा यहाँ पे कंसोलिडेट किया, अब आपको करना क्या है, आपको जाना है इंसर्ट में, इसका एक पाइवोट टेबल रिपोर्ट बना लो, ठीक है। एग्जिस्टिंग वर्कशीट, यहीं पे मैं पाइवोट टेबल रिपोर्ट बना लेता हूँ, ओके कर दिया। देखो आइटम नेम क्वांटिटी, देखो आपके पास 12 टेबल का टोटल यहाँ पे सम करके दिखा रहा है, ठीक है। टोटल कीबोर्ड का इतना हुआ है, लैपटॉप का इतना हुआ है, माउस का इतना, पेन ड्राइव का इतना, यूएसबी का इतना। इस टाइप से दोस्तों आपके पास भले ही कितना भी ज़्यादा टेबल हो, आप बहुत ही आसानी से आप append कर सकते हो। दोस्तों इसी प्रकार मैंने बहुत ही ज़्यादा यूजफुल टॉपिक मैंने कवर किया है अपने Power Query के ट्यूटोरियल में, जो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे अपलोड कर रखा है। दोस्तों राइट साइड पे क्लिक करके आप Power Query का कंप्लीट ये वीडियो देख सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा। इसी प्रकार रेगुलर यूजफुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना।